कैसे हैं आप सब उमिद हैं आप सम्मस्त होंगे तैयारी भी बिंदास चल लही होगी तो केमिश्ट्री का एक्जाम हो चुका है वीपीएस वीव का जिसको बहुत ही अच्छे से हैंडल किया है बच्चों ने कमेंट लगभग पोजिटिव ही मिले हैं कि सबका अच्छा गया ह पेपर इससे यह भी पदर्शित होता है कि आप लोग मेहनत कर रहे हैं और करना भी चाहिए ठीक यही उच्चित है आपके लिए भी तो आज हम बोटनी के इंपोर्टन्ट कुश्चन वनस्पत विज्ञान के डिसकस करेंगे वनस्पत विज्ञान का जो बाटनी का पेपर ह उसमें भी लगभग कुश्चन वही आएंगे जो मैंने अलेडी से पहले पढ़ा दिये हैं और जो यह लेक्चर है इसको आप पूरा देख लोगे तो आपका पेपर जो है अच्छा जाएगा संभावनाय पूरी है क्योंकि कुश्चन भई कहां से आएंगे ठोपिक वही है छोड़ दे लेक्चर पूरा देखो यह और दूसरी बात एक कुश्चन से रिलेटर में चार कुश्चन करवा देता हूं साथ में तो वह भी साथ साथ आपको मिलते जाएंगी पॉइंट जो एडिशन पॉइंट है एडिशनली इससे आपका फाइदा होगा तो यह महा संग इसका दा डिशरो फोड इंद looking the forest इससे प्रशेंट इनदा फेम ओस इस कोशिका में संचित भौजबार्थ जोमता है वह चेंश की प्रूप में इसे प्रोटीन के रूप में स्टार्स की रूफ में shifts कि उसप्र गलाइकोन तो तो इसमें, इस्ट सेल जो होती है, उल एंड गलाइकोजन के रूप में भोज्ज पदार्थ संचित रहता है, अब गलाइकोजन आप देख रहे हों, तो इससे आपको पता चल लाँगा, हम लोग जो है, हुमन बोड़ी में भी, जो फूट होता हो, किसके रूप में, रेजरव फूट मिट्रील is only die du同 के रूप में युल लेकिन वह अलग अलग परकार का रहता है यह ऑल- और गला्यकोज एग उस्टोर करते हैं नहसे सफर क्यों किया जाता है अब जैसे हम लोग इस्टोर कर लिए अब मानलो जब बैक्ति उपवास रहता है वरत रखता है तो दो चार दिन के लिए अगर रख दिया अनुष्ठान है तो उसमें क्या होता है जो इस्टोर होता है वही खपत होने लगता है मानलो अचानक से ऐसी कंडिसन आ जाए कि भोजन ना मिलने लगे तो प्रकतिने नेचर ने ऐसा हम लोगों में इस्टोरेज और गन्स बना रखें इसलिए कि कुछ दिन तक अगर ऐसी परिस्टितियां आ जाए कि भोजन ना उपलग्द हो तो बेक्ति सरवायू कर सके कोई भी सन्ट पढ़ेंगे शामन फिजिऑ्रू लोजी में हमारा टोपिक है डाइसर्टि ह्टीव सिस्टम किस तरह से स्टोर रहता है और जलाकोजन से किस ci से क्लुट्गोज में जब कमी होती है तो फिर से गलाइकव में इस्ट में होग मीं कर्णत हो जाता तो यह बयो किमिश्ट वी मोता है इसको याद रखना है एक और भूस में औरिंस जन में जोंस्पोर से यह ये कैसे होते हैं नौन मोटाइल होते हैं तो यह सारी चीज इसक्स कर रहहाँ साथ में यह कुछ भी कुश्चन इन चारो आप्िन पू hers सकता कुई ज़रूरि नहीं किर ankles का लेंगी जनन ही पूछे इनलार्ज मेंट आफ इनफेक्टेड टिस्यू डियुटू टू डियुटू इनक्रीज इनदा नंबर आफ सेल्स इन इसकाल्ण संक्रमित उतकों का आकार बढ़ना मालो यह टिस्यू थे बहुत सारी सेल एक पास थी आइडेंटिकल सेल एक जैसी से थे जिनका καल रहे हैं और साणाचना एक जेसी होती हों लें सेलों को सामोunt तौर बोल देते हैं तो इसमें चलिज्अका साइज गी बढ़ रहा है तो उसे क्या बॉलते chlorosis, necrosis, hypertrophia, hyperplasia ये चारो disease के बाद के symptom है plants में जब disease cause होता है उसके बाद में जो symptom आते हैं बाहर उसका form है ये चारो ठीक है तो जब cell division के थूरू tissue enlargement हो रहा है तो उसको बोलते है hyperplasia क्या बोलते है hyperplasia मालए cell division नहीं हो रहा होता growth के कई सारे method होती है न ऐसे इसे डिवाइड कर रही ग्रोंथ है एक से दो बढ़ रहे है न तो वह भी प्रधी कर रही तो अलगक्रक्राइव master की ग्रोंथ हो जाती है तो इतना याद रहाँ जिब इवाइड हो रही है तब न कर बढ़रह है टिश्यू का तो उसको बोलतो है हाइपरपलेजिया इस्ट इस सोर्स आफ निम्नम ऐसे इस्ट किसका स्रोत है अब इसमें बहुत ज्यादा कंफ्यूजन होता है विटामिन सी राइबोफलेविन सुगर या प्रोटीन तो आप लोग जनरली पढ़े है रहते हो कि इस्ट से कुछ इंजाइम सिक्रेट होते हैं जैसे इनवर्टेज है जाइमेज है यह इंजाइम उससे सिक्रेट होते हैं और विटामिन B complex तो vitamin B complex जो होता है उसमें B complex में B1 आता है, B2 आता है, B3 आता है और B5 आता है, B6 आता है, B7 है, B9 होता है, 8 और B12 होता है इतने प्रकार के vitamin B पाये जाते हैं B complex में तो ये आपको अब दिक्कत ये है, इसमें कहीं vitamin B तो है नहीं, लेकिन इनके जब रासाइनिक नाम याद होंगे तो आपको पता चलेगा, vitamin B2 जो होता है, इसका नाम होता है, chemical नेम होता है, इसका रासाइनिक नेम राइबोफलेविन, तो आपको आपसन मिली गया राइबोफ B6 को, Pyridoxin, B7 को, B7 को बोलते हैं, Biotin और B8 जो होता है, इसका फोलिक एसिड बोलते हैं, B12 को क्या बोलते हैं, साइनो को वाले मिन, इन सब के कमी से disease हो जाते हैं, इनकी एक्सेस मात्रा अगर परजेंट है, तब भी disease हो जाते हैं, तो ये सारी चीज़ें हम बायो केमिस् ज़गों में हेडरो तेलिजम की खोज किसे नहीं थी? एलेक्जियोपोलस, फ्लेमिंग, ब्लेक्सली या इसमित, तो इसका रायट एंसर है एलेक्जयोपोलस, ये सेंटिस्ट हैं, जन्हों ने हेडरो तेलिजम का को डिसकवर किया ता फंगली में, अकला क्वश्चन है, द दलहानी पौधे जो नहीं साफ होते हैं दलैनी और तिलाहनी लेहीं दलहानी पौधे पौधों की ज़ड़ों की गाठों में पाए जाने वाले कौन सी बेक्टिरिया है कन साफ पाय जता है तो नाइट्रोजन फिक्सेशन ये सभी करते हैं वेक्टिरिया लगभग लेकिन जो राइजोबियम होता है ये फिरी लीविंग नहीं है ये एसोसियेशन दर साता है सिंबायोटिक एसोसियेशन किसके साथ जो हाइयर प्लांट है लेगुमिनस प्लांट उनकी जड़े होती है उसमें रूट नूडियूल फार्म करके नाइट्रोजन को फिक्स करता है वामंदली नाइट्रोजन जो है अटमसफडियरक यन्ट्व्छक मोलिकुलर नाइट्रोजन को नइट्र आयन में कνवड़ेट करता है जिसको सिधे अपजोब कर लेते हैं दोह फेर टाइल हाइमेन नहीं है हाइमेन क्या होती है हाइमेन तो वेजाइना की परत होती है वह हम रिप्रोडेक्शन में कवर करेंगे अगर फिजियोलोजी में रिप्रोडेक्टिव सिस्टम होगा तो और आप लोग ट्वाइल में पढ़े भी होंगे जो कवरिंग होती है वेजाइना की हा भाइमेन है यह हाइमेनियम है तो इसमें कंफ्यूजन नहीं हो आपको उस पे फोकस करना है ठीक है चुकि फसाने की कुसिस पूरी करता है स्खेते में चुक्षम हँड़ी थू फांडरेphon si अवर मतलब द्फ इस्ट से मोई जाता है लेकिन एक पृंजाई एसा है जिसने माज्यों आप्सेंट होता है वह यूणी से लिलेृ मतलब से नीजिन-अम्घू- Colorado है सिंगल सेल प्रोटीन में इसको यूज करते हैं इस से बहुत चाहिप का परोडեक्सन कराते हैं इससे हम चीज का फोरमेशन करते हैं पनीर का इससे हम ब्रेड बनाते हैं सोच विए कितना इंपोरटन ऑर यह । आभासी का वक्तन तो पाया जाता है प्रकार का माइसीलियम नहीं होता है तो इस तरह से इससे इसमें इसρώब बन जाता है उपर यह मुकुल बन जाता है त और जिस से रेलेटस इसले चीजे मैंने बता दी रेड रोट आप सुगर के इस काउजड वाई गन्य में रेड राट बीमारी किसी से किसी के संकर्मण के कारण होती है कोलेटो ट्राइकम फैलकाटम आल्टेनेरिया बेसिक है अल्विगो कंडिडा इसको स्ट्रोपस कंडिडाइस भी बोलते हैं इस पर जैस नाइगर तो आपको बता दूँ यह कुश्चन मैंने कई बार करवाया है लेकिन कुछ इंपोर्टेंट पॉइंट ऐसे हैं जो मुझे लगा कि वह भी पॉश्च सकता है तो इसको इसलिए मैंने कुश्चन रखा कि वह भी आपको बता दू रेड रोट तो आप लोग अभी तक अगर मेरे लेक्षर सभी देखते होंगे तो पता होगा कोलेटो ट्राइकम फैलकाटम से होता है कई बार मैंने करवाया है हिंदी म क्योंगि जो आल्टर नेडियव cash के अब एंचलिस में लेहा है वही दी में लिखना हुआ है ये कोश्चन पोच सकता है तो आपको याद रकना जो सुगर होता गन्या के अंदर चीनी उसका ओकशीडेशन हो जाता है इस फंजाई के प्रजेंस में यह कुछ केमकल से करता है जिससे क्या होता है और रेड़ आपिएरेंस आ जाता है वहां पे ठीक है तो गन्य में लाल सड़न डिजीज पे रोग पे बहुत ज़्यादा कुश्चन पूछते हैं अभी तक पूछा गया खो लाइकेंज आर एको लोजिकली इंपोर्टेंस विकाज लाइकेंज जो पारिस्थित की रूप से बहुत मात्पूर्ण होते क्यों यहां पूलिटेड एरिया यह तो सरासर गलत है आपको पता है जहां पूलिशन होगा जिस इनवारिमेंट में सलफर डायकसाइड कारबन डायकसाइड ऐसी गैसियों की कंसेंट्रेशन ज़्यादा होगी वहाँ पे उगेंगे नहीं यह बात गलत हो गई क्योंकि यह सिम्स्याइड ऐसोसेशन तो यह भी घलत हो गए फटूर्म पियोंिर वेजिटेशन लिठोसर वे चट्टानों पर आरम भी वनस्पत होते हैं ये सही है इसका राइट एंसर है क्योंकि जब चट्टाने होती है चट्टानों से दीरे-दीरे हम जो मिट्टी में वो कनवर्ट होती हैं तो उसमें बहुत सारे अनुकरमड होते हैं आप लोग पढ़े होंगे अनुकरमड पारिस्थितिक अनुकरमड जलिये अनुकरमड ये सारी चीजे कच्छा बारा में हैं ट्वाइल्थ में पारिस्थितिक इतन तरगर पढ़े होंगे आप लोग सब करोना में ऐसे ही पास होके आया है जो प्रथम मतलब प्रभावी होते हैं आरंभी प्रभावी उनस्पत होते हैं चटानों पर चटानों को दीरे-दीरे तोड़ते रहते हैं जब उसके उगते हैं फिर उसके बाद में जब थोड़ा-थोड़ा भरभुरी मिट्टी होने लेगती है तो उसमें छोटे-छोटे प भूंग में परिवर्त्त करते घान अवस्ट करते हैं को आइसे जगह जहां पर किसी प्रकार में इस से पहले कभी और यह कोई था ही नहीं कोई लाइफ थी ही नहीं और फस्ट ताइम आई तो उसको प्रात्मिक बोलेंगे दुतियेक मतलब कभी उस पे और गुरो करते थे लेकिन किसी कारण बस उतल पुतल हो गई ठीक है वॉलकेनिक लेफसन हुए कुछ भी हुआ तो उसमें क्या हुआ वो दब ग चाहिए जो नीट की प्रप्रेशन करते होंगे उनके लिए बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट मल्टी नुकलियेट एस अप्टेट हाइफी इज काड़ एज बहुक के अंदर की पट रहित कवक तंतु को क्या कहते हैं सीनोबियम बोलते हैं सीनोसिटिक डायसिटिक या पैर प्रप्रजेंट हो कुछ माइसलियम ऐसे होते हैं एसेप्टेट में इस तरह से जो नुकलियस होंगे है तो इसमें बीच में सेप्टा नहीं है तो सेल तो इस तरह से सेप्टेट होंगे उसमें एक सेल में एक एक नुकलियस आ गया तो यह तो यूनिनुकलियस हो गया और प कॉ необход होती है की नुकलियस का यह सारे हो इसम डिफाइन नहीं है कासे बाउंडरी है एकसल हिई तो यह मल्टी नुपियेट हो जो इस कंडीशन को जिसमें सेबटाइवज और नुकलियस ही में बहुत सारे हो तो उसको बोलते सीनोसिटिक मल्टी नुक्लेट एसेट हाइफी या माइसीलियों को बोलते हैं सीनोसिटिक सीनोबियम मतलब कोलोनी को बोलते हैं जो वालवाक्स की कोलोनी होती है डाउटर कोलोनीज होती है उसको बोलते हैं सीनोबियम यह सेवाल में पूशता है सीनोबियम वाला और सेवाल और जितने भी मतलब टोपिक में करवा रहा हूँ है सब रिलेटर तो वही है बोटनी में सबसे तो पूछा जाएगा सेवाल से भी पूछा जाएगा अलगी है पंजाई है प्लांट पैतोलोजी है ठीक है माइक्रोबायोजी है इन सब टोपिक से आने वाले हैं कुछ्छन डेथ आप सेल्स एंड टिस्यूज इस काल्ड एज क्लोरोसिस नेक्रोसिस फाइब्रोसिस या साइटोसिस तो यह भी कई बार करवाया है मैंने इसको ने फर्टिलाइटर निम्न में से किस सेवाल का प्रियोग जेविक उरोरक या जेविक खाद के रूप में किया जाता है नोश्टोग क्लोरेला एक्टोकर्पस या सरगेसम तो आपको पता है जेविक खाद के रूप में किसका प्रियोग किया जाएगा इसमें हेट्रोसिस्ट ह अगर लेक्चर आप आलेडी देख रहे होंगे तो मैंने बताया है जो मोजेक संप्रटम होते हैं मैंली वाइलस से होते हैं अब यहां पर डिजीज का नाम है ये ये वाइलल डिजीज होगा 100% ऐसे आप ट्रिक से भी कुश्चन सही कर सकते हो और आगे इंपोर्टेंट चीज इसका निर्माण किसकी सहायता से किया जाता है इसकी मैंफेक्चरिंग एसलिए कुश्चन रख दिया हूं कि इंपोर्टेंट है पूछा जरू जाए गई जब कुश्चन उठते तो इसी तरह के पूछा जाता है अप्लाइड माइक्रोबाइलोजी से ठीक है दा बैक्टिरियर नुकलियस जिवान के इंदर जो होता है किस प्रकार का होता है वेल डबलब होता है पूंड विक्सित नहीं क्योंकि बैक्टिरिया जो होते हैं वो प् उनसेपीयेंट यह जई यह बात इसमें अलप विक्सित परगाल का होता है ठीक है कुछ लोग क्या करते हैं सीधे अफसेंट पर लगा देती है लेकिन अफसेंट नहीं हुता है जो पो क्यों-डॉली ही होता है completely क्योंकि जो यूकेरियोट हैं उनका गी evolution प्रोकेरियोट से हुआ है तो प्रोकेरियोट में न्यूकलेस के कुछ-कुछ लच्छड थे पहले से तभी वो यूकेरियोट में ज्यादा प्रभावी हो पाए तो पूरा न्यूकलेस बन गया जीवाड़ों में सबसे ज्यादा कौन सी प्रजणन विद्पाई जाती है इंडो इस्पोर फार्मेशन का मतलब होता है जो बैसिलस जीवाड़ों होते हैं जो छणाकार होते है ठीक छणाकार जीवाड़ों आप इंसी आर्टिगर पढ़े होंगे 11-12 की तो उसमें इस तरह से बनाया हुआ है भीजमें यह बिजाणव बनाया हुआ है तो इसको बोते हैं इंडो इस के अंदर बन यहाई है इसके बाहर अगर ऐसे-से बंते तो फार्मेशन सेब होता है लेकिन नहीं पाया जया जाता है इसमें पूचा सबसे ज्यादा कांजूगेशन मतलब सब्लीघ् क्या लग हो गया उससे नया बेक्टीरिया बन गया दूविवाजन यह इसमें क्या होता है एक बेक्टीरिया से इस तरह से दो बेक्टीरिया इस तरह से यह विभाजित होते हैं इसको बोलते हैं बाइनरी फीजन यह कामन में थड़ है किसकी रिप्रोडक्शन की बेक्टीरिय में मेरली जो है दौ इसमें रि landmark होता है the genetic material packed नहीं होते हैं यह वह बहुत इंपर्टेंट होते हैं बहुत सारी अब्यक्तिरियो को do का पानी कभी शर्टा क्νों नहीं घो में पूछोगे ना तो गवो यहीं यह घोंने तो तब हिए ऊसको डिकमपोज नहीं करेंगे तो उसका कंसेप्ट होता है इसमें अनमंसिक पदार्थ sabot engineered DNA होता है सिंगल इस्टेंडर्ड आर इन्य किसमें पाया जाता है याद रखना बहुत इंपर्टेंड है यह जो है सिंगल इस्टेंडर्ड आर इन्य यह पाया जाता है ट्रोवेकों मोजेक वाइरस में और मेलली जितने भी प्लांट वायर्स होते हैं उसमें सिंगल इस्तंडर अरेने ही पाय जाता है और जिवाड भोजी जो है जीवाड भोजी और लेमड़ा फाज भी ज्यादा तर पूछा जाता है तो इसमें पाए जाता है टेबल इस्टेंडर डेन ने बेक्टीरियल सेल है विंग आट टफ्ट आप फलेजला एट वन इंड इस गाल्ड एज एसे जिवार जो अंत पर कसाविका का गुच्छा रखते हैं उसको क्या बोलते हैं Mono-trichus, Ampytricus, Peridricus या फिर A-trichus A-trichus का मतलब ऐसा बेक्टीरिय जिसमें प्लेजला हो ही मत एक भी फलेजला ना हो ए पेर ठाहिकस का मतलब इसके चारो और जो जेतना भी सर्फेस बाहर सर्फेस चारोग और स्यमेट्रिकली इवाइट ऊङट्रा बहुत सारे, फ्री ठाहिकस का मतलब होता है इधर भी गुच्छय में परजयंट हो dow, इधर भी अब इन चारों में से कोई भी पूछ ले, आप आराम से कर लोगी, आसान चीज है, डाइगराम से बताया तो अच्छे से समझ भी आ गया होगा, लिटल लिफ आप रिंजली स्काउस्ट वाई, ये भी कई बार मैंने कुस्चन करवाया, बहुत इंपोर्टेंट, इसके प्लाजमा से होती है, माइको प्लाजमा भी लिकान मिल सकता है, फाइटोपलाजमा की जगाशन भी मिल सकता है, क्यूकि जब प्लांट में डिजीज कोँगरता है, माइको प्लाजमा उसको फाइटो प्लाजमा बोज लगते और दूसरी बात याद रखना है इसके सिंपटम क्या होते हैं पोधा सोखने लगता है फल बहुत छोटे आने लगते हैं क्योंकि जब लेप का सरफेस घट जाएगा छोटी पत्ती हो जाएगी एक इतनी बड़ी पत इसमें फल बड़े लगेंगे इसमें उर्जा होगी प्लांट में हरा भरा रहेगा तो यह सारे सिंपटम हो सकते हैं अब आपको खुद हिंट दे रहा है कि छोटी पत्ती डिजीस अब इतना तो कामन सेंस आप भी लगाओगे ना तो इस तरह से अपने आप भीस का इंसर आ सेकरों ₷ सेैलिशी,, जो को इसट बोलते हैं क्या बोलते हैं इस्ट के बात की जा रही है इसका प्रियोंक कहां किया जाता है बेकरी इंड्र्टिरी में चाना फ्ट प्रोड़क्षन फ Already अफ टेजीं के फिलियुस ब्रेणे में अट्रीने में ए जायमेज सखेड जाएमेज है सारे एंजाइब का प्रोडेक्शन भी से कर सकते हैं लग सब्सक्राइरा यह ब्लाडीर, उंसरे प्र्रेमित का निर्मालिक का द्वारा जाता है, आपलाड़ टॉक्सिन, एक प्रकार का टॉक्सिन है, ठीक जिससे एसपर्जिलोसिस डिजीज हो जाता है यह एसपर्जिलस फ्लेवियस के थुरू प्रोड्यूस किया जाता है जो कवकों में जो प्रजनन होता है लेंगे उसका करम बताना है कि उसमें कौन कौन सी इस्टेज आती हैं किस करम में आती है केरियो गेमी पहले इनका मतलब बता दू केरियो गेमी का मतलब होता है न्यूक्लियर डिवीजन जो जेनेटिंग मेटेरियल है उसके डिवीजन को भोते है केरियो गेमी प्लाज्मो गेमी मतलब उसका जो साइटो प्लाज्म है या प्लाज्म है वो डिवाइड कर रहा है और म प्लादमोगेमी होगा फिर बाद में केरियोगेमी होगा उसके बाद में म्यूसिस होगा तो इसका राइट एंसर है आपसन सी रोड से बेक्टिरिया और काल्ड एज अब यह मैंने कुश्चन करवाया है लेकिन इसलिए करवा रहा है कि आपका रिवीजन भी हो जाए और चारों को बारे में बता दूं आपसन के बारे जो छड़ी नुमा होते हैं छड़ाकार बेक्टिरिया होते हैं उनको क्या कहते है उनको कहते हैं बैसील सीटीक हैं हिंदी में बैसी बोलते हैं कोकर मतलब डौंड सेमय होते हैं और यूफम्छा बादर कॉमा किया करें ठीक आपको इसका आना आपको पता होगा जो वाइटरस होते हैं सजी और नेटर्जी और बीच के बीच की कड़ी होते हैं क्यों ये जब किसी होस्ट के किसी औरगनिज्म के बाहर होते हैं जब इनवार्यमेंट में तो यह नौन लीविंग के जैसे बहु करते हैं, जब किसी और्गिनिजम के अंदर घुश जाते हैं, तब यह एक्टिव हो जाते हैं, क्योंकि जो होस्ट की मिसिनेडी होती है, उसको यूज करके यह रिप्रोड्यूस करते हैं, इनके पास खुद की कोई मिसिनेडी नहीं होत कि मिलर ने सन 1935 में किस्टलाइजेसन किया था वाइरस का रवेधार बनाया था वाइरस को और किस वाइरस को बनायात था , जाद रखना है क्योंकि वाइरस वाइरस का पार्ट है ना टेंबी भी प्रणा था को सिलेवस में मैंने पढ़ाया भी यह डिटेल में तो इसका ट्राइट एंसर होगा आफशन डी आल आफ़दा एबाग हुच आफदा फालूइंग एज एन यूनिस सेलुडर फंजाई इससे पहले बताया सेकरोमाइसीज होता है जिसको इस्ट बोलते हो एक इस्ट सेकरोमाइसीज सेरीवसी नौन मोटाइल थिन वाड़ स्पोर आप अलगी आर कार्डेज यह भी मैंने पहले ही डिसकस कर दिया था इस्टार्टिंग में ही जो सेवाल पतली कोशिका भित्य वाले और अचल भी जा ग्राम इस्टेन पूछा है ग्राम अभिरंजक का प्रयोक किसको पहचानने में किया जाता है जनरली जो इस्टेनिंग होती है किसी भी और्गिनिजम की इस्टेनिंग करो किसी भी चीज की इस्टेनिंग करो इसको इस्टेनिंग ही बोलते हैं लेकिन जब खासकर आप बेक् बैक्टीरिया के स्टेनिंग की नहीं घ्राहएं पूरा होता है एक देशे आपको पता है HOका मौर्डेर के रूप में क्या यूज क्या जाता है Nawaz के पहले डिसकस कर चुका प्रजन्स आप विच बेक्टीरिया इंडिकेट्स फीकल कॉंटेमिनेशन इन वाटर किस जिवाण की जल में उपस्थिती मल प्रदूसन का सुच गए मतलब आप कोई वाटर था भरा हुआ ठीक है उस वाटर को चेक किये तो अगर उसमें मल उपस्थित था तो कैसे पता लगाओगे कि इसमें मल है कोई ऐसा हिंट आपको मिलना चाहिए तो इसमें से कौन साइसा बेक्टीरिया है जिसके मिलने पर आप ये इंडिकेट कर है कि इसमें मल मिला हुआ है फीकल मेटेरियल है इसमें राज़ोवियम, एकोलाई, नैच्रोस्टाइम, तो कौन साइससे बेक्टीरिया जो हमारे गट में रहता है, इलिमेंटरी कैनाल में रहता है आप सबको पता है इसके रिस्या कोलाई इकोलाई जो है हमारी बड़ी आत्र में लार्च इंट्रस्टाइन में पाया जाता है विच आफदा फालोविंग इस दा इसमालेस्ट और्गिनिजम कैपेबल आप आउटोनॉमस गुरोथ एंड रिप्रोडेक्शन तो सबसे इसमालेस्ट कौन होता है माईको पलाजमा ही होता आपको पता ही है स्वतंत रूप से प्रजनन भी कर सकता है बिना आक्सीजन प्रिंजल पूछ लेता ज्यादा तर फाइटो प्लाजमा या माइको प्लाजमा से और यह सबसे सुख्षम होते हैं माईक्रोश्कोपिक होते हैं समालेस्ट और गिनिजम हैं विदावट आक्सीजन के सरवाई उपर सकते हैं सेलवाल अपसेंट होती है इतनी चीजे काफी ह पूछेगा पूछेगा फिच आप फालोविंग पिगमेंट इन फ्योफाइसी जो है ब्राउन इल्गी है बोरे सेवाल इसमें कौन सा हरित लवक पाया जाता मैंने आपको बताया था जो कलोरोफिल होता है हर जिके कामन है उसके बाद में जब बात करोगे कलोरोफिल बी की इसमें कः की बात करोगे तो फियोफाइसी हो जाएगा rael सेवालोज हो जाएंगे और की बात करोगे तो इसमें कही सारे जंतों पाय सीडिक में एक के साथ सी परजन्त होता है हेटरोडोड्रैकेस हैभी ऑबिट्स मिज Hm मतलब होता है तो मतलब होता है अच्टेया के चने लिए अगारेटी होता है कुछ और ओपर होता है ठीक है प्रोस्टेट सिस्टम इसको बहुत है हेट्रोट्राइकस टाइप अगार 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 बहुत इंपोर्टेंट है अगार अगार नीट के प्रप्रेशन करते होगे आपको इसमें से सारे कुश्चन बहुत इंपोर्टेंट अगर कर रहे हैं अगार अगार पर कई बार नीट में कुश्चिन पूछा गया है, ये किस से ओप्टेन होता है, ये भी पूछा गया है, वही तो पूछ रहा है, रेड अलगी से, लेकिन कौम सी इसपीसी जनरा बताईए उसका, जिलेडियम और क्रेसी लेरिया, जिलेडियम एंड ग्लेसी ले ये दोनों रेड अलगी है, जिससे क्या प्राप्त होता है, अगार अगार प्राप्त होता है, इसका यूज अगारोज जल भी बोलते हैं, इसका यूज भायो टेक्नोलोजी में भी करते हैं, बहुत सारे सौंदर प्रसाधनों को बनाने में किया जाता है, इसका यूज रिवीजन कर लो याद सब कर लो ये इस्टेरिलाइजेशन में यूज होता है टोकले होगा एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल सर्कुलर डेन ने फाउंड इन दा बैक्टिरियल सेल इस काल्ड एज बैक्टिरियाल कोशिका जो होती है जिमार कोशिका में गुर्शूत्र के अतरिक्त प इसको बोलते है मने दून को करता है आप जानते इह हो कि तरह से प्रोक यू करते हैं इसको umona को बोलते हैं Nucleoplasma मतलब नूकिलियस का जो प्लाजमा होता है जा मित्व कांडिया जैसे लिए उसको बोलते हैं यह पहले ने दुसरे प्रूक्रियोंत को खा लिया यह फूरी थयरी पढ़र informed क्या तो पता चलेगा तो यह प्लाजमिड बोलते हैं इसको जो डबल स्टेंडर सर्कुलर डेनने पाया जाता है प्रोकेरोट्स में या फिर बेक्टिरियल सेल में कि आफ्टा फालोविंग अबलीगेट पैरासाइट निवन में से कौन सम्पूर। परजीवी है और उबलीगेट पैरासाइट तो ये आश्ती लेगों जो हो कि यह लेगी ठीक है भूरे सेवाल बूरे सेवाल से प्राप्त होता है अगला पॉस्चन है कि दा इन्फेक्सियस प्रोटीन पार्टिकल और काल्ड एज संक्रामक प्रोटीन कड़ों को क्या बोलते हैं वाइरस वाइरोंस वाइरोसाइड्स या फिर प्रियोंस तो आप सबको पता है प्रियोंस ने प्रोटीन के बने होते हैं इसे मेड़ गाव डिजीज कॉज किया जाता है कुछ किया जाता है यह बहुत इंपोर्टेंट है नीट में भी पूछा जाता है ट्रांसफॉर्मेशन